वेलकम दोस्तों मैं नितिन गुरू आप सभी को वेलकम करता हूँ अपने इस चैनल में जिसका नाम है सीय नितिन गुरू फाइनाइन्स नाइन्में जिसमें की हम लेकर आते हैं आपके लिए नैशनल और इंटरनाशनल इकॉनमिक्स और फाइनाइन्स पे उपर बेस्ट आज की वीडियो में आपको दो इंपोर्टन ब्रैंड्स और प्यूमा की हिस्ट्री के बारे में समझाने के लिए बता रहा हूँ और आप में से बहुत कम लोग जानते होंगे कि ये दोनों के दोनों जो ब्रैंड्स है वो एक ही परिवार से निकल के आए हैं जी हाँ ये द जर्मनी में हुआ एक छोटा सा टाउन है हर्जोगनरच बनाम बड़ा टफ है भाई इस टाउन में इनका जन्म हुआ दो साल बाद इनके ब्रदर का जन्म हुआ जिनका नाम था अडॉल्फ टैसलर जो की आगे चलके अडिडास के मालिक बने दोनों भाईयों के जो पिता ज चैसलर शू कंपनी बनाई और वो कंपनी काफी पॉपलर होने लगी काफी मेहनत से उन्होंने उस पूरे एरिया में शू सेलिंग के काम को नई उचाईयों तक ले आए जो छोटे भाई हैं जिनका नाम एडॉल्फ है यह बहुत इनोवेटिव माइंड सेट के थे बहुत ज के साथ अपनी फुटबॉल के पीछे पीछे भाग पाएं और इनका यह मानना था कि नई तरह की इनोवेशन करते रहना चाहिए हर स्पोर्ट के लिए अलग तरह का शूस बन सकता है जो उस स्पोर्ट्स परसन को जादा मदद कर पाए यह सब कुछ चलता रहा इनकी चार गोल्ड मैडल्स जीते नाइं स्पनी स्प्रिंटरantes जादा तेज भाग सकते हैं तो इसके बाद इनकी company आगे ही आगे बढ़ती गई खूब shoes बनाते गई तब तक सब कुछ अच्छा था दोनों भाई इकटे थे एक ही company थी डैसलर shoe company और उसी के साथ-साथ ये लोग अपना business आगे बढ़ा रहे थे मेहनत कर रहे थे खूब सारे shoes बना रहे थे और बढ़िया तरीके से बेच रहे थे लेकिन second world war आई second world war की बाद इन दोनों भाईयों में differences बढ़ गए और जैसा कि होता ही है usually वो differences बढ़ते बढ़ते इतने बढ़ गए कि दोनों भाईयों ने अब split कर लिया अपने business को अगर आप इस paragraph को देखते है 1948 में Deskler Brothers ने सोचा कि वही अपनी partnership को हम over कर लेते हैं क्योंकि tensions थी दोनों एक दूसरे के ओपर faith नहीं कर पा रहे थे तो दोनों भाईयों ने अपना business अलग कर लिया इन 1957 में Puma का जन्म हुआ यानि जब बड़े भाई Rudolph ने अपनी एक company स्टार्ट करी और उस company का नाम वैसे पहले उनोंने अपने नाम पे Rudy नाम रखा था लेकिन बाद नोंने उस नाम को बदल के Puma रख दिया और Puma के तरीके से ही Adidas ने जो छोटे भाई थे Adolf Dessler तो उनका nickname था Adi तो उनने अपने नाम के तीन डिजिट लिए तीन alphabets लिए Adi और अपने सरनेम के तीन alphabets लिए Dessler के DAS और उन दोनों को जोड़कर एक brand का जन्म हुआ जिसका नाम था Adidas जिसे कि दोनों कंपनी ने अपनी growth करते गए दोनों भाईयों के बीच में काफी प्रतीदवंदी और competition चलता रहा क्योंकि दोनों ही भाई एक दूसरे को distrust करने लगे दोनों ने अपने बिजनस को अलग अलग तरीके से develop किया आप जरूर बताईएगा मुझे जरा comment box में लिखके कि आप किस brand को पसंद करते हैं Adidas को या Puma को आपको किसके product जादा genuine और जादा अच्छे लगते हैं एक बड़ी सारी events होते रहें उनमें से एक event में जरूर बताना चाहूंगा 1960 के summer Olympics में जब बड़े भाई ने Puma के shoes एक sports person को दिये basically advertisement sign करी और ये कहा कि आप Puma के shoes पहन के track पे रन करिए उस athlete का नाम था Armin Harry German sprinter थे उन्होंने Puma के shoes पहने और Puma के shoes पहन के उनमें gold medal जीता लेकिन एक दिक्कत थी उन्होंने जब gold medal जीता उसके बाद जब वो podium पे गए अपना medal पहनने तो उस वक्त उन्होंने Aridas के shoes पहन लिए क्योंकि उन्होंने दोनों भाईयों से पैसे लिए थे एक से पैसे लिए थे sprint करने के लिए और एक से पैसे लिए थे कि medal मिलते वे तो इसके वज़ा से दोनों भाईयों के बीच में काफी कहा सुनी होई basically odd tension build up होती गई इस event के बाद आप कह सकते हैं कि उनका दुबारा कभी एक अठा आना impossible हो गया बहुत सारी brand sponsorships करी जैसे कि Puma के lead अगर आप कहें कि promoters रहे एक phase में पेले जो कि football sensation थे काफी सारी उन्होंने advertisement करी we make Pumas for pale and you ऐसी बहुत सारे campaigns करे Puma बढ़ता चला गया Adidas अपने आप में बढ़ता चला गया जब इन दोनों के लड़ाई होई उसके बाद अलग हुए दीरे दीरे करके जब इनकी death होई आगे इनके बच्चे थे अब ये दोनों के ही दोनों businesses जो है corporates बन चुके हैं यानि कि जो इनके बच्चे थे उन्होंने ज़ाद अपना stake companies के रूप में बेच दिया है अपना पैसा ले लिया है और controlling bodies अब कोई और है और ये लड़ाई इतनी इतनी popular है इन दोनों की कि आज भी उस German town में लोग ये देखते हैं कि दूसरे व्यक्ति ने कौन से shoes पहने है Edidas के पहने है ये Puma के पहने है क्योंकि वहाँ की ज़्यादा तर परिवार या तो बड़े भाई के लिए Rudolph Dessler के लिए या adult Dessler के लिए काम करते थे तो वो जो town है वो आज भी इन ही shoes के front पे बटा हुआ है दो parts हो रखे हैं आप मुझे जरूर बताएगा कि आपको कौन सा brand इन दोनों में से ज़ादा भाता है ज़ादा पसंदाता है जो छोटे भाई थे अडॉल्फ उनकी कहा जाता है कि उन्होंने बहुत सारे patents अपने नाम पे कराए बहुत सारी नई technology से shoes बनाए in fact उमा ने भी बहुत सारी inventions करी बहुत सारे patents उन्होंने भी कराए और दोनों का business बढ़ता रहा पर क्योंकि हम लोग CA लोग हैं हम लोग financial aspect को जानने वाले लोग हैं तो आईए financial aspect देखते हैं यह आपके सामने data है 2006 से लेके 2020 तक का और यह billion euros में है यह बात याद रखें कि यह billion dollars में नहीं है यह billion euros में है तो billion euros में हम देखते हैं कि भाई किसकी कितनी sale है वैसे जो उपर वाली blue line है वो Nike की है इसके बारे में मैं एक अलग video बनाऊँगा कि क्यों Nike एक leader है sports industry में पर अगर हम Puma की बात करें तो 2019 बीस में लगभग 23.64 billion euros और 19.8 billion euros यानि approximately मैं कहता हूँ 20 billion euro के आसपास की sale है और वहीं पर Puma की मैं कहूँ तो 5 billion के आसपास की sale है यानि Adidas लगभग चार गुना बड़ी company है in terms of sales अगर हम देखते है Puma से तो आप मुझे ज़रूर बताएगा कि आपको कौन से shoes comfortable लगते हैं और अगर किसी अन्य ऐसे रोमान्चक financial topic पे अगर आप new सुनना चाहते हो देखना चाहते हैं तो ज़रूर मुझे comment में लिख कर भेजएगा मैं पूरी कोशिश करूँगा कि उन topics के लिए भी आपके लिए नहीं नहीं videos लेकर आता रहूँ All the very best और इन videos को please share कीजएगा चैनल ज़रूर subscribe करिएगा वीडियो को like भी ज़रूर करिएगा take care bye bye